Savings Account पे बैंक हमें सिर्फ दो ढाई तीन परसेंट का इंटरेस्ट रेट देते हैं और इसीलिए बहुत सारे बुद्धिजीवी कहते हैं कि अपने Savings Account पे auto sweep FD, flexi fixed deposit, auto FD ऐसी फैसिलिटी एनेबल कराओ ताकि आपके Savings Account के ऊपर आपको एफडी का इंटरेस्ट मिल सके। अब सुनने में तो बहुत ही बात लाजवाब लगती है, लेकिन पिछले पंद्रह सालों से मेरे साथ एक स्कैम हो रहा था Auto Sweep FD के नाम पे और उसी के आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं इस वीडियो के अंदर। एनालिसिस करने से पहले ये देखते हैं कि Auto Sweep की फैसिलिटी होती क्या है। बैंक्स हमें एक फैसिलिटी देते हैं कि अगर आपका Savings Account उनके साथ खुला हुआ है और उस Savings Account के अंदर एक थ्रेशोल्ड से ज़्यादा पैसा पड़ा हुआ है तो उस एक्स्ट्रा अमाउंट की एक पर्टिकुलर डिनोमिनेशन के अंदर आपकी Fixed Deposit बन जाएगी। एग्जाम्पल लेता हूं कि अगर आईसीआईसीआई बैंक के अंदर मेरा Savings Account है और वहां पे मेरे पास करीबन पच्चीस हज़ार रुपये Savings Account में पड़े हुए हैं, आईसीआईसीआई बैंक में मैंने थ्रेशोल्ड लिमिट रखी हुई है दस हज़ार रुपये की, तो दस हज़ार रुपये से जितना भी ज़्यादा पैसा मेरी Saving Account में होगा उसकी एक एफडी बन जाएगी। इस केस में पंद्रह हज़ार रुपये की एक Fixed Deposit बन जाएगी ऑटोमेटिकली। बैंक में डिटेक्ट होता है, हर ट्यूसडे को एक प्रोग्राम रन करता है और वो एफडी क्रिएट कर देता है। इस एफडी को टिपिकली एक साल की ड्यूरेशन के लिए बनाया जाता है, जिसके ऊपर एक साल का टर्म डिपॉजिट का इंटरेस्ट मिलता है। यानी कि आइडियल सिनेरियो के अंदर आपको अगर ये पैसा Savings Account में पड़ा रहता तो तीन, सवा तीन, पौने तीन परसेंट का इंटरेस्ट मिलता। लेकिन अब इस केस में क्योंकि ये पैसा ऑटोमेटिकली एफडी में चला गया है तो अब आपको वहां पे छः, साढ़े छः, सात परसेंट का जो भी एक साल का ब्याज है उसके हिसाब से इंटरेस्ट मिलेगा। और अगर आपको पैसे की ज़रूरत हुई, क्योंकि आपने Savings Account में तो पैसा इसलिए रखा है ना ताकि जब भी आप चाहे इसको निकाल सके, तो मानते हैं कि अगर मुझे Saving Account में से बारह हज़ार रुपये निकालने पड़े तो मैं दस हज़ार रुपये मेरे Saving Account में पड़े हुए हैं और दो हज़ार रुपये जो एक्स्ट्रा निकालूंगा वो मेरी टर्म डिपॉजिट जो मेरी ऑटो एफडी बनी थी वो एफडी टूट के मेरे Saving Account में आ जाएगी और उस पैसे को मैं निकाल सकता हूँ। सो विन विन सिचुएशन है, मेरे पास जो एक्स्ट्रा पैसा है उसके ऊपर मुझे सेविंग्स की जगह पे एफडी का रिटर्न मिल रहा है और अगर मुझे ज़रूरत है तो मेरे पास फ्लेक्सिबिलिटी भी है कि मैं सेविंग से जैसा पैसा निकालता हूँ वैसे आराम से निकाल सकता हूँ। तो इसमें प्रॉब्लम क्या हो सकती है, अब बात करते हैं प्रॉब्लम की, इसके अंदर क्या प्रॉब्लम आती है। फॉर एग्जांपल ये मेरी एफडीज है, कुछ मैंने जो ऑटो एफडी फैसिलिटी से बनी है। सबसे पहले आपको दिखाता हूँ डिपॉजिट एडवाइस की डिपॉजिट एडवाइस कैसे बनती है अगर ऑटो एफडी के अंदर होता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक दो लाख अस्सी हज़ार रुपये की ऑटो एफडी बनी है जो कि तेईस सितंबर को दो हज़ार बाईस को बनी थी और आप यहाँ देख सकते हैं कि एक साल के लिए बनी है और इसके अंदर मुझे इंटरेस्ट रेट मिला है five point nine zero percent का, यानी कि अगर इस पैसे को मैं इसी एफडी के अंदर रहने देता हूं तो ये फाइव पॉइंट नाइन जीरो का इंटरेस्ट मुझे देगी। और आप देख सकते हो कि टोटल इंटरेस्ट जो है इस डिपॉजिट के ऊपर मुझे करीबन सोलह हज़ार पाँच सौ बीस रुपए का मिलेगा एक साल के बाद में। इसके Savings Account के ऊपर मेरे को सिर्फ two point seven five percent का इंटरेस्ट मिलता है, तो आप देखें कि फाइव पॉइंट नाइन का इंटरेस्ट तो काफी ज्यादा है टू पॉइंट सेवन फाइव परसेंट से। लेकिन क्योंकि ये अकाउंट को मैं रेगुलरली ऑपरेट करता रहता हूं तो मेरे साथ क्या हुआ अब आपके साथ शेयर करता हूं। सो तेईस सितंबर दो हज़ार बाईस को मेरी एफडी ओपन हुई दो लाख अस्सी हजार रुपए की और जैसे जैसे टाइम बीतता गया मैं इसमें से अमाउंट को विड्रॉ करता रहा। मैं Savings Account में से अमाउंट को विड्रॉ करता था और उसके कॉरस्पॉन्डिंगली मेरी जो ऑटो एफडी बनी हुई थी उसमें से पैसा कटता रहा। तो छब्बीस सितंबर, तीस सितंबर, पांच अक्टूबर, सात अक्टूबर, दस अक्टूबर, पंद्रह अक्टूबर को जैसे जैसे मैंने पैसा निकाला वैसे वैसे इस दो लाख अस्सी हज़ार रुपये में से पैसा निकलते निकलते मेरा जो रनिंग बैलेंस है ये ऑलमोस्ट जीरो हो गया। इनफैक्ट जीरो हो गया पंद्रह अक्टूबर को, यानी कि मेरी पूरी की पूरी एफडी इन दिनों के बीच में तेईस सितंबर से लेकर पंद्रह अक्टूबर के बीच में पूरी की पूरी कंज्यूम हो गई। जो मेरी एफडी थी दो लाख अस्सी हज़ार रुपए की, ये कायम थी तीन दिन के लिए, क्योंकि तीन दिन के बाद मेरा बैलेंस कम हो गया था। उसके तीन दिन बाद अगेन छब्बीस सितंबर को ये बैलेंस कम होके एक लाख उनसठ हज़ार रह गया। चार दिन के लिए मेरा ये one lakh fifty nine thousand rupees का बैलेंस कामयाब रहा था और पांच दिन के लिए मेरा eighty two thousand eight fifty six का बैलेंस रहा था। तो इस तरीके से इतने नंबर ऑफ डेज के लिए मेरी एफडी इस इस वैल्यू की चलती रही थी। अब इसके ऊपर अगर मैं इंटरेस्ट लगाता हूं, और मैंने इंटरेस्ट लगाया सिर्फ सेविंग्स का इंटरेस्ट जो कि 2.75% का, बहुत ही कम सेविंग्स का इंटरेस्ट मिल रहा है, लेकिन अगर मैं 2.75% का इंटरेस्ट लगाता हूं इस अमाउंट के लिए, इतनी ड्यूरेशन के लिए, तो मेरे पास ये वैल्यूज निकल के आती है जो स्क्रीन पे मैंने दे रखी है। अगेन बहुत ही सिंपल फॉर्मूला यूज किया है, principal into rate into time, time लिया है फाइव, यानी कि पांच दिन के लिए किया है, क्योंकि Savings Account के अंदर एंड ऑफ डे बैलेंस का जो इंटरेस्ट है वो काउंट होता है, तो पर डे के हिसाब से मैंने इसकी वैल्यू कैलकुलेट करी है, यानी कि टोटल इंटरेस्ट निकल के आता है one hundred and seventy six rupees forty paisa. लेकिन एक्चुअली मैं क्या हो रहा था, जब मैं इस एफडी को विड्रॉ कर रहा था तो मेरे पास इस तरीके से इंटरेस्ट आया था, ये छब्बीस रुपये, छह रुपये, सात रुपये, तैंतीस रुपये, चौबीस रुपये, टोटल मेरे पास नाइन्टी सिक्स रुपीज़ का इंटरेस्ट आया था। तो ये इंटरेस्ट आप देख सकते हैं सेविंग से काफी कम था, और इस इंटरेस्ट के कम आने का रीजन क्या है अब उसके ऊपर नजर डालते हैं। अगर मैं इंटरेस्ट रेट्स वाली स्क्रीन पे जाता हूं और ये सारे हैं मेरे बैंक के इंटरेस्ट रेट्स, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि सात दिन से कम की अगर कोई एफडी रहती है तो उसके ऊपर कोई भी इंटरेस्ट रेट एप्लीकेबल नहीं होगा, यानी कि सात दिन से पहले पहले अगर मैं कोई भी पैसा विड्रॉ करता हूं तो उसके मुझे कोई भी उसके ऊपर इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। और सात दिन से लेके अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ, डेढ़ महीने तक देखता हूँ, कोई भी पैसा निकालता हूँ तो two point seven five percent का इंटरेस्ट रेट मिलेगा, जो कि सेम है सेविंग्स के इंटरेस्ट रेट से। लेकिन एक प्रॉब्लम है यहाँ पे, और प्रॉब्लम यह है कि इस इंटरेस्ट रेट के ऊपर, क्योंकि ये डिपॉजिट का, Fixed Deposit का इंटरेस्ट रेट है, इसके ऊपर पेनल्टी लगेगी और वो पेनल्टी है वन परसेंट की। इस केस में वन परसेंट की है, अलग अलग बैंक्स की अलग अलग होती है। जैसे SBI के अंदर अगर पांच लाख से कम की Fixed Deposit है तो जीरो पॉइंट फाइव परसेंट का पीनल रेट लगता है। तो एक परसेंट का पीनल रेट लगने का मतलब हो गया कि two point seven five percent का इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, मुझे इंटरेस्ट मिलेगा सिर्फ one point seven five percent का। कितनी ड्यूरेशन के ऊपर, सेवन डे से मैंने ज्यादा रखा है तभी। और अगर मैं इधर आके अपने एफडी को एनालाइज करता हूं तो मैंने ये जितना भी पैसा है ये मैंने सेवन डेज के अंदर अंदर निकाल लिया, तो मेरा जो इंटरेस्ट है इसके ऊपर वो लूज हो गया, और इसी कारण से जो सौ रुपए का इंटरेस्ट है करीबन ये तो मेरा यहीं पे गायब हो गया। इसके बाद क्योंकि मैंने पूरा का पूरा पैसा एक महीने के अंदर अंदर ही निकाल लिया था, थर्टी डेज के अंदर अंदर निकाल लिया था, तो मुझे इंटरेस्ट के कितना मिला वन पॉइंट सेवन फाइव परसेंट का, जबकि ऑलरेडी सेविंग्स का इंटरेस्ट रेट है टू पॉइंट सेवन फाइव परसेंट का, तो मेरा ऑलरेडी एक परसेंट का यहां भी घाटा हो गया। तो मुझे इसके कारण पे जो इंटरेस्ट मेरा one seventy six point four zero आना चाहिए था वो सिर्फ और सिर्फ नाइन्टी सिक्स रुपीज हुआ। लेकिन बात यहीं पे खत्म नहीं हो जाती है, बात जाती है इसके बाद टैक्सेशन के ऊपर। अगर मैं सेविंग्स इंटरेस्ट की बात करूं तो यहां पे मैं टेन थाउजेंड रुपीज के सेविंग्स इंटरेस्ट के लिए एलिजिबल हूं कि वो एग्जेम्प्ट रहता है, उसके ऊपर मुझे कोई टैक्स नहीं देना पड़ता है।
लेकिन एफडी का मेरा जितना भी इंटरेस्ट है वो, वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में डल जाता है और उसके ऊपर मुझे टैक्स स्लैब के हिसाब से मुझे पैसा देना पड़ता है, यानी कि 31.2 परसेंट का उसके ऊपर मुझे टैक्स देना पड़ता है। तो इफेक्टिवली जो मेरे पास नेट नेट इन हैंड पैसा आता है उस ऑटो एफडी के थ्रू वो आता है सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का, जबकि अगर इसी को मैं Savings Account से लेता, Savings Account में पैसा पड़े रहने देता तो मेरे पास आता वन सेवेंटी सिक्स रुपीज़ फोर्टी पैसा, यानी कि आप देख सकते हैं कि मुझे एक सौ दस रुपये पैंतीस पैसे का घाटा हुआ।
और यहीं पे अगर आपके सेविंग्स बैंक पे आपको साढ़े तीन चार परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है तो आप देख लीजिए कि घाटा आपको काफ़ी ज़्यादा होने वाला है। इनफैक्ट कुछ केस में तो आपको डबल का घाटा होने वाला है। और अगर ये लास्ट पंद्रह बीस सालों से आपके अकाउंट पे होता आ रहा है तो आप ये देख सकते हैं कि कितने हज़ारों या फिर हो सकता है लाखों का नुकसान आपके अकाउंट में हुआ हो।
ये एनालिसिस जब मैंने किया तो मेरा दिमाग जो है हिल गया। मैंने कहा यार ये क्या फंडा है, ये तो बहुत ही गड़बड़ कहानी चल रही है। और मैंने एक और एफडी को ओपन किया, एक लाख अस्सी हज़ार रुपये की एफडी थी, ऑटो एफडी थी। अगेन रेट ऑफ इंटरेस्ट था 6.15 का, तो हमें बड़ा ल्यूक्रेटिव लगता है कि 6.15 परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिलेगा। लेकिन जब मैंने इसके ऊपर कैलकुलेशन शुरू की तो यहाँ पे भी मैंने देखा कि जब तक कि मेरा इंटरेस्ट रेट बनना चाहिए था वन हंड्रेड फोर्टी थ्री रुपीज़ का, उसी जगह सिर्फ फिफ्टी सिक्स रुपीज़ का इंटरेस्ट बना था। और इफेक्टिवली अगर मैं देखूँ तो वन फोर्टी थ्री रुपीज़ जो मुझे मिलने चाहिए थे Savings Account के अंदर, उसके अगेंस्ट मुझे टैक्स पे करने के बाद सिर्फ थर्टी एट रुपीज़ फिफ्टी थ्री पैसे मिल रहे थे, यानी कि एक सौ चार रुपये का नुकसान। तो यार ये तो बहुत ही बड़ा स्कैम है, यानी कि अगर आप पैसा डाल रहे हैं इस सोच के कि आपको जो एफडी वाला पैसा मिलेगा, तो एफडी का जो इंटरेस्ट रेट है उसके ऊपर पेनल्टी लगाने के बाद आपको सेविंग्स वाला पैसा भी नहीं मिल पा रहा है, तो इसका फायदा क्या हुआ? तो इसका क्या मतलब है, बेसिकली इसका सिंपल सा मतलब ये है
कि अगर आप अपने Savings Account के पैसे के अगेंस्ट बनी हुई ऑटो एफडी को पूरी ड्यूरेशन के लिए चलने देंगे तब आपको फ़ायदा होगा, या फिर उसको प्री क्लोज करने की कंडीशन ऐसी हो कि उसके ऊपर लगने वाला इंटरेस्ट पेनल्टी के बाद आपके सेविंग्स इंटरेस्ट से ज़्यादा हो तब आपको फ़ायदा होगा। लेकिन अगर आपके अकाउंट में ट्रांजेक्शन्स फ्रीक्वेंटली होती रहती हैं तो auto FFD, sweep FFD, auto FD जो भी आप नाम कहना चाहे उससे आपको फ़ायदा नहीं होगा। हाँ, एक और बात है कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि एफडी के प्री क्लोजर पे आपको हमेशा ही नुकसान हो। इनफैक्ट अगर आपकी पुरानी एफडी बनी हुई है और आप उसको प्री क्लोज कर देते हैं जल्दी से और आप उसके अगेंस्ट एक नई एफडी खोलते हैं नए इंटरेस्ट रेट पे जो कि बढ़ा हुआ इंटरेस्ट रेट है, तो आपको फ़ायदा भी हो सकता है। इनफैक्ट हज़ारों का फ़ायदा हो सकता है और इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जल्दी आएंगे एक और वीडियो लेके, तब तक के लिए बचाते रहे, कमाते रहे, because every paisa matters.